हेलो दोस्तो मैं डॉक्टर नुष्टियागी एक बार फिर आप लोग का अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर नुष्टियागी पर हर्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों जैसा आप लोग को पता है कि मैं संजनेगर सेक्टर 13 में फिछले 12 वर्सों से आप लोग को सेवाय दे रहा हूं गुदारोग विष्टियसगय के तोर पर और मैं शार्सुतर चिकितसा कूंँ दोस्तों शार्सुत्र चिकितसा अपने आप में गुदा रोगों में बहुत एक महत्तपॉर इस्थान है ऐसी बीमारियां जो कि क्रॉनिक हो जाती है या परला इलाज हो जाती थी अब शार्सुतर चिकितसा दोरा भगंदर फिशर जैसी बार-बार ओपरेशन होने के बावजूद भी जो बीमारियां दोबार से हो जाती थी उनका भी इलाज अब संभाव है दोस्तों मेरी अगर आप यह मेरा पहला यूट्यूब चैनल पहली बार देख रहे हैं तो आप यह सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को जातर लोगों के साथ में शेयर करें ताकि आप इस वीडियो के फाईदा जादा ज्यादा लोग उठा सकें दोस्तों आज का जो हम जिस विसेफर बात करने जा रहे हैं वह विस्ए है कि गुदा में जलन का होना क्या बीमारी इसमें हो सकती है तो दोस्तों आईए आज हम शुरू करते हैं अपना ये इस टॉपिक को कि दोस्तों गुदागत रोगों में होने वाली कुछ बीमारिया ऐसी है जिनके लक्षणाओं के तोर पर जो चिकित्सा की जाती है जैसे कि गुदा मार्क से दौके द्वारा जलन का होना अक्सर जब लोगों को गुदा मार्क में जलन होती है तो लोग उसको चुप-चाप छ चुपा लेते हैं जबकि उसमें या फर एक मन में रहता है कि बवासिर हो गई है दोस्तों ऐसा नहीं है आप अगर आपको गुदा मार्क में जलन लग रही है तो आप उसे एक बार अपने डॉक्टर से जो भी नियर भाई प्रॉक्टोलोजिस्ट है उनके द्वारा एक बा लोगों का जब जलन होती है तो कुछ लोग को गुदा मार्ग में कट लग जाता है जिसे कट लग जाने को हम लोग फिशर बोलते हैं जो कि अगर तीस ते चालिस पैतिस चालिस दिन में अगर अपने नियर भाई प्रॉक्टोलोजिस्ट को दिखाते है तो वह बीमारी आप जलन का होना यदि आपको मल की प्रवरति दिन बर में तीन से चार या चार आजाने की है तो आपको लग रहा है कि मीज़े मुझको लेटन सौफ्ट तो है लिकिन फिर भी मैं चार से पांच या चार जाता हूं दोस्तों तो आपको तुरंट अपने प्रॉक्टोलोजिस्ट तो नगती है तो होता क्या है दोस्तों की गुदा मार्ग में आपको सूजन आ जाती है जिसको प्रॉप्टेय। को लाइटेस के लिए वह लोग this तरह से समझ लोग जानते हैं कि जादतर लोगों को हमारे खाने को पचाने वाली जो प्रक्रिया है जो तेजाब या एसेड होती है जब दक नियमित मातरा में हमारे शरीर में है तब दक खाने को पचाने को गलाने की काम करती है लेकिन अगर वही अमल या वही एसेड बहुत जादा हो जा कि तरफ आती है तो उसमें मुख के द्वारा ज्यादा डखा रुका आना बार भार खाना तो ऐसे लोगों में पेट का साफ ना रहते हुए उसके मुख में पाक हो जाता है जिसको हम मुह में च्छाले या इस्ट्रमेटाइटिस मुख में च्छाले को बहुत क्यारता है तो ऐसी एस्थिति में वह गुद्पाक करता है क्योंकि हमारी मुह सेलेकर मुक्षे लेकर के Dr. आउरेल कैवेटिस से लेकर आंतों की जिल्ली शुरूं से लेके máंत बनी होतीं और उस इसे इसी इस्सिति में मलकी प्रवर्ती के कारें को ढूड़े कि आप दिन भर में कितनी बार क्यों जा रहे हैं ? खटा नब मंझ खाना या फिर बादी खाना बसी बंद खाना इस तरह की चीज़ा से प्रःष्ज करें इस तरह के छीज़ें आप नाओं दोस्तों वहीं आप दूसरी तरफ अगर करेंगे तो आपके इजन सब प्रिहिज करने के के तोड फेर आपको काफी अराम लेगा फिर आप अपने साथ में किसी भी अपने प्रोपर किसी डॉक्टर को दिखाते वे आपकी जो मल की प्रवर्ति क्या दफ़ा जाने वाली है और आपका जो नीचर अब एसेडिक हो चुका है बोडी का नीचर उसको थोड़ा सा एलकलाइजर की तरफ लेके चलें छार की तरफ शड़िक आप अपने एरबाई डॉक्टर को दिखाएं और फ्राप्त को दोडिकर जो कि गुदामारग के अंदर में गुदावली यानिए को गुदामारग की भित्ति था दिवार आपको ये रेड-डेड स्पोर्ट जा रहे हैं जैसे कि मुख में छाले हो जाते हैं यह बंजाते हैं यौ था नपर छाले बंजाते हैं तो दोस्तों इसमें आप पुछ भी लगाने की दवाईयां कारगर होती है तो उन्सेक काफी रिलिफ में टाipe यह ता है लेकिन जाते दी ग्रहत यह पिर भी आते हैं कि जिन से मरीज को राहत मिलती है दोस्तों दवाओं के साथ में अगर यह प्रक्रिया की जाए तो शुरुवात में ही उस मरीज को देखते देखते 25 दिन में काफे रिलीफ मिल जाता है और लगवाद डेड़ से दो महिने में यह मरीज ठीक हो जाता है लेकिन जैस पर अपने डॉक्टर से सलाह लें और इसी के साथ दोस्तों मैं अपने शब्दों को विराम देते हुए आप लोगों को अगर हमारे यह वीडियो यूट्यूब चैनल अच्छा लगा हो तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारे इस टॉपिक को जादा से जादा दोस्तों के साथ अपने शेयर कीजिएगा धन्यवाद थैंक्यू